प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा कहानी सुनाने वाले हैं जिसे सुनकर आप एक सबक हासिल करेंगे, क्योंकि कहानी बहुत ही अजीब और गरीब है। एक Hafize e Quran Larki ki Shadi एक Sanp Se Ho Gai। फिर उस सांप ने शादी की पहली रात उस नेक लड़की के साथ जो किया, जिसे देखकर पूरे मोहल्ले वालों की चीखें निकल गईं। और इस दर्द भरी कहानी को सुनकर आपका भी बदन कांपने लगेगा। तो चलिए आज की इस खौफनाक और दर्द भरी कहानी को सुनते हैं। पूरी कहानी सुनाने के लिए हमारे साथ आखिर तक रहिएगा, तभी आपको पूरी कहानी समझ में आएगी। पुराने वक्त की बात है कि एक जगह पर एक Raies Admi रहता था। वह आदमी नेक और रहम दिल का मालिक था। उसके पास किसी चीज की कमी नहीं थी। उसके पास बहुत सारे बंगले और अपनी जमीनें थीं। इसी वजह से यह अपने इलाके में हुकूमत भी करता था। बस इसके पास एक औलाद की कमी थी। उसने औलाद की वजह से तीन शादियां की, मगर उसकी तीनों बीवियों में से कोई औलाद ना हुई। वह अक्सर सोचा करता था कि मेरे मरने के बाद मेरे दुश्मन मेरी बीवियों के साथ और मेरी जायदाद के साथ आखिर क्या सलूक करेंगे और मेरे इलाके की हुकूमत कौन संभालेगा। ये सब वह सोचता तो बहुत परेशान हो जाता। उस इलाके का बच्चा बच्चा जानता था कि वह Raies Admi अपनी औलाद के लिए बहुत ज्यादा तड़पता है। वह वह फकीरों और दरवेश के पास भी जाता है, बड़े-बड़े बुजुर्गों के दरबार पर जाकर चादर चढ़ाता है, मस्जिद में झाड़ू पोछा करता है, खुद अपने हाथों से सब कुछ करता था। ऐसे बहुत सारे काम हैं जिनको वह कर चुका था, मगर कहीं से भी उसके दिल की कली न खिली। उसी इलाके में एक नजूमी था जिसका नाम बरकत था। वह अपने फन में बहुत ही चालाक और मशहूर था, लेकिन वह किस्मत का मारा था। हर वक्त उसके पास पैसे की कमी होती थी। फिर एक दिन उसको एक तरकीब सूझी। वह नए कपड़े पहनकर Raies Admi की खिदमत में हाजिर हुआ और आकर कहने लगा कि देखिए सरकार, मैंने अपने नजूमी के इल्म से पता लगाया है कि अगर आप 18 साल की लड़की से शादी करेंगे तो उसके बदन से जरूर आपको औलाद होगी। Raies Admi ने नजूमी से पूछा कि आखिर वह लड़की कौन है और कहाँ रहती है। नजूमी ने बताया कि साथ वाले इलाके में एक बेवा बुढ़िया रहती है, उसकी एक ही बेटी है। वह बहुत खूबसूरत और हसीन जमील है और बहुत ही होशियार है। वह कहने लगा कि चलो, जहां मैंने 3 शादियां की हैं तो एक और कर लेता हूं। मेरे पास कौन सा पैसे की कमी है, बस कमी है तो एक औलाद की है। हो सकता है इस नजूमी की बात सच हो जाए और मेरी जायदाद का कोई वारिस मिल जाए। फिर उस Raies Admi ने उस नजूमी को एक मोतियों की माला दी और कहने लगा कि अगर मेरी चौथी बीवी से मुझे अल्लाह ने औलाद की नेमत से नवाजा तो मैं तुम्हें माला माल कर दूंगा। अगर यह सब कुछ झूठ हुआ तो मैं तुम्हारी खाल खिंचवा कर चील और कव को खिला दूंगा। नजूमी कहने लगा कि सरकार, मेरी जान तो आपके लिए हर वक्त हाजिर है, लेकिन आप मुझ पर यकीन रखें, मेरी बताई हुई बात कभी किसी ने आज तक गलत साबित नहीं कर पाया। आप एक बार उस बुढ़िया की बेटी से शादी करके मेरी बात को आजमा लीजिए। उस नजूमी बरकत ने यह सारी बातें Raies Admi को बेवकूफ बनाने के लिए कही थी, क्योंकि नजूमी तो बहुत गरीब और बुरे हालातों का मारा था। उसको अपनी जरूरत पूरी करने के लिए पैसों की जरूरत थी, क्योंकि उस नजूमी की वह बुढ़िया बहन थी, वह बहुत ही गरीब थी। उस बूढ़ी औरत की एक ही बेटी जो कि बहुत ही खूबसूरत थी। उस नजूमी ने यह सोचा कि मैं अपनी भांजी की शादी Raies Admi से करवाकर उसकी जायदाद का मालिक बना दूंगा और फिर उससे मुझे भी रकम मिलती रहेगी। फिर उस नजूमी ने थोड़े दिन बाद Raies Admi की शादी अपनी भांजी से करवा दी। फिर उस Raies Admi ने अपनी बीवी को वह इज्जत बख्शी जो उनके ख्वाबों ख्याल में भी नहीं थी। Raies Admi की चौथी बीवी का नाम शहनाज था। उसको अपने नजूमी मामा की चालबाजी हों का सब इल्म था, इसलिए शहनाज ने भी अपने रईस शौहर को मालूम ना होने दिया कि वह नजूमी की भांजी है। शहना एक गरीब घर की लड़की थी। उसने कच्चे घर में अपनी परवरिश पाई थी, इसलिए उसको अपने शौहर के महलनुमा घरों को देखने का बहुत शौक था। वह रोज अपने रईस शौहर का एक एक महल देखा करती थी। जब उसने सारे महल देख लिए, उसके शौहर ने अपनी बीवी से कहा कि मेरा एक ऐसा महल है जो आबादी से दूर है, तुमने अभी तक नहीं देखा। वह मेरे बाप दादाओं ने बनाया था, वह बहुत पुराना है। उसको देखने के लिए एकदम से वह मचलने लगी। Raies Admi कहने लगा कि उस महल में सुबह तो मैं खुद लेकर जाऊंगा। जब सुबह हुई, वह Raies Admi अपनी बीवी शहनाज को पुराने महल में लेकर गया। वह महल देखने में बहुत पुराना लग रहा था। महल में बहुत बड़े और पुराने दरख्त भी मौजूद थे। उस महल के एक कमरे में तिलावत की आवाज आ रही थी। जब शहनाज ने अपने शौहर से पूछा, इस कमरे में कौन तिलावत कर रहा है, तो वह आदमी अपनी बीवी को उसी कमरे में लेकर गया जिसमें एक Allah Wale बुजुर्ग, जो कि बहुत ही नेक थे, वह तिलावत कर रहे थे। उस पूरे महल में वह Allah Wale बुजुर्ग अकेले रहते थे। वह दिन रात अपने अल्लाह की इबादत में मसरूफ रहते थे। वह Allah Wale बुजुर्ग दिन को टहलने के लिए उन पुराने दरख्तों के पास आते और उनके नीचे बैठकर दिन को अल्लाह की इबादत करते। दरख्त देखने में बहुत ही थी अजीब नजर आते थे। शहनाज ने अपने शौहर से कहने लगी कि यह दरख्त देखने में बहुत ही बहुत ही अजीब नजर आते हैं। क्या इन बुजुर्गों को इन दरख्तों से खौफ नहीं आता? वह Raies Admi कहने लगा कि वह अल्लाह की इबादत में मसरूफ रहते हैं। जो अल्लाह की इबादत करते हैं उनको किसी चीज का खौफ महसूस नहीं होता। उन Allah Wale बुजुर्गों का कहना है कि इन दरख्तों के नीचे सांपों की एक बस्ती है। कई सांप ऐसे हैं जो Allah Wale बुजुर्ग से बातें करते हैं और इंसानी शक्ल इख्तियार करते हैं। शहनाज यह बातें सुनकर थोड़ा डर गई थी। फिर उसके बाद वह अपने घर वापस चली गई। शहनाज की मदद से उसका नजूमी मामू और उसकी बुढ़िया माँ, जो सदियों से गरीबी की जिंदगी जी रहे थे, अब खूब मजे ले रहे थे। उनकी हर रात मजे मस्ती में और दिन ईद की तरह गुजरने लगे। इसी तरह करते करते शहनाज की शादी को दो साल हो गए, मगर उससे भी उस आदमी को औलाद ना हुई तो वह रईस शख्स बहुत मायूस हुआ। फिर एक दिन Raies Admi ने गुस्से में आकर उस नजूमी को अपने महल में बुलवाया और कहने लगा कि तुम एक झूठे नजूमी हो, तुम्हारी पैशन गोई भी झूठी साबित हुई, लिहाजा अब तुम सजा के लिए तैयार हो जाओ। वह नजूमी कहने लगा कि सरकार, इस नामुराद का सर काटकर आपके कदमों में हाजिर हो, इससे बड़ी खुशी की बात और क्या होगी। लेकिन आप मेरी बात का यकीन करें, मैंने कोई गलत बयान नहीं की थी। आपके खानदान का वारिस, आपका चश्मो चिराग इसी साल जरूर होगा। उस आदमी ने एक बार फिर खुश होकर उस नजूमी को मोतियों का हार दिया। वह नजूमी हार लेकर अपनी बुढ़िया बहन के पास गया और जाकर कहने लगा कि तुम थोड़े दिनों में यह मशहूर कर देना कि मेरी बेटी शहनाज Raies Admi की सबसे छोटी बीवी मां बनने वाली है। वह बुढ़िया कहने लगी कि यह बात मशहूर करना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इस झूठी बात को निभाना बहुत मुश्किल है, उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। नजूमी कहने लगा, मेरी बहन तुम फिक्र मत करो, आखिर तुम्हारा यह नजूमी भाई किस दिन काम आएगा। आगे मैं सब कुछ संभाल लूंगा। मैं एक ऐसी तदबीर बनाऊंगा कि मैं और तुम बहुत ही ऐशो आराम की जिंदगी बसर करेंगे। फिर नजूमी की बुढ़िया बहन ने चंद दिनों में यह बात मशहूर कर दी कि शहनाज मां बनने वाली है, उस आदमी की सबसे छोटी बीवी इस खानदान को वारिस देने वाली है। उस Raies Admi ने खुश होकर गरीबों मश्क में बहुत सी चीजें तकसीम की और Raies Admi ने नजूमी को भी अपने पास बुलाकर बहुत सारे इनाम दिए। नजूमी Raies Admi से कहने लगा कि सरकार, मुझे आपको एक बात बतानी है। मुझे अपने नजूमी से यह पता चला है कि आपके यहाँ एक खूबसूरत शहजादे की तरह बेटा पैदा होगा। उसकी पैदाइश के चौदह साल आप पर बहुत सख्त गुजरेंगे। वह Raies Admi कहने लगा कि मुझे तुम्हारी बात का मतलब समझ नहीं आया। नजूमी कहने लगा कि आपके खानदान के चश्मो चिराग को अगर उसकी माँ और नानी के अलावा किसी और ने देखा तो आपका शहजादा बेटा एक भूत बन जाएगा या वह मर जाएगा। Raies आदमी का खिला हुआ चेहरा एकदम से मुरझा गया। Raies Admi की आवाज तो एकदम दबकर रह गई थी। वह यह सुनकर बहुत परेशान हो गया। कहने लगा कि सर, क्या यह खुशी की बात नहीं है कि आपके खानदान का वारिस पैदा हो रहा है? अगर आपको उसको ना देखेंगे तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं। जब वह चौदह साल का हो जाएगा तो आप उसकी शादी कर दे, लेकिन आप उसकी बारात पर शरीक ना होना। जब वह शादी करके अपनी दुल्हन लेकर घर में वापस आए तो आप अपने बेटे और बहू की सूरत एक साथ देख लीजिएगा। उस नजूमी की यह सारी बातें सुनकर वह Raies Admi बुत बनकर खड़ा यह सोच रहा था कि पहले तो अल्लाह ताला ने कई साल तक उसे औलाद की नेमत से महरूम रखा और जब औलाद की खुशी मिली तो इतनी सख्त पाबंदी लगा दी। दिन रात बेचैनी बेकरारी में गुजरते रहे। फिर Raies Admi ने अपने नौकरों को हुक्म दिया कि आबादी से दूर एक खूबसूरत आलीशान महल तैयार करवाया जाए और उस महल के चारों तरफ एक बहुत ही खूबसूरत बाग बना दिया जाए ताकि उनके वारिस की परवरिश अच्छे से हो सके। थोड़े ही दिनों में एक खूबसूरत महल बनकर तैयार हो गया। जब बच्चा पैदा होने के दिन करीब आए, Raies Admi की बीवी शहनाज को उस महल में पहुंचा दिया गया। उसे शहनाज की देखभाल के लिए, उसकी हिफाजत के लिए उसकी बूढ़ी मां को मुकर्रर कर दिया गया ताकि किसी गैर औरत की नजर बच्चे पर ना पड़ सके। जब दिन पूरे हो गए तो नजूमी की बहन ने अपने भाई से मशवरा किया। उन दोनों बहन भाइयों ने मिलकर एक नौकर के जरिए Raies Admi को बेटा पैदा होने की इत्तला दी। उस Raies Admi की खुशी की इंतहा ना रही। उसने अपने सारे मुल्क में इत्तला दी गई कि हर घर में जश्न मनाया जाए। इस मुल्क के हर इलाके का हर आदमी बहुत खुश था। Raies Admi ने अपने इलाके में बहुत सी मिठाई तकसीम की, खेल तमाशे किए गए और उन Allah Wale को बुलाकर अपने बेटे की उम्र दराज के लिए बहुत सी दुआएं की गईं। कई रोज तक मिस्कीन गागों को खाना खिलाया गया। बहुत सारे लोगों की जरूरतें पूरी की गईं। कैदियों को रिहा कर दिया गया और ओहदेदार के ओहदे बढ़ाकर मजीद तरक्की बढ़ा दी गई। नजूमी यह सब देखकर अपनी चालबाजी और चालाकी पर बड़ा फख्र महसूस कर रहा था कि मैंने कितनी आसानी से इस मुल्क के Raies Admi को बेवकूफ बना दिया। फिर अपनी बहन और भांजी से कहने लगा कि तुम लोग चौदह साल तक खूब ऐश की जिंदगी गुजारो, उसके बाद अगर यह Raies Admi जिंदा रहा तो फिर मैं कोई नई चाल चलूंगा। नजूमी वैसे तो अपनी भांजी शहनाज से कुछ ना कुछ लेता रहता था। अगर उसको कुछ खास चीज की जरूरत होती तो वह शहनाज से कहकर Raies Admi से मंगवा लेता। इसी तरह वह अपनी मुसीबतों से अब तक आजाद हो चुका था। शहनाज और उसकी बूढ़ी मां दोनों Raies Admi से कभी कभार उसके महल में मिलने के लिए चली जाया करती थी और उसको उसके बेटे अली के बहुत सारे किस्से और जन्नत की बातें बताया करती थी। खूबसूरती का हाल भी बड़ी खुश होकर बताया करती थी। वह Raies Admi उनकी बातें सुनकर अपने बेटे के बारे में सोचता, फिर ठंडे ठंडे सांस लेने लगता। लेकिन वह मजबूर था, अपने बेटे अली को देख नहीं सकता था। इसी तरह काफी अरसे का वक्त गुजर गया। जब बरकत नजूमी के बताए हुए चौदह साल पूरे होने को आए तो वह Raies Admi को अपने बेटे की शादी की फिक्र होने लगी। Raies Admi ने उस नजूमी से अपने बेटे की शादी का पूछा तो कहने लगा कि सरकार शादी किसी भी लड़की से अपने बेटे की कर सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं। फिर उस आदमी ने सोचा, क्यों ना मैं अपने पुराने महल में जाकर Allah Wale बुजुर्ग से कोई मशवरा तलब करूं। वह Raies Admi अपने दो नौकरों को लेकर अपने पुराने महल में और Allah Wale बुजुर्ग के पास जाकर बैठ गया। उस वक्त वह Allah Wale बुजुर्ग एक पुराने दरख्त के नीचे बैठकर इबादत कर रहे थे। वह पूछने लगा, आप तो दिन रात अल्लाह की इबादत करते हैं, क्या आप मेरे बेटे अली के लिए किसी अच्छी लड़की का इंतखाब कर सकते हैं ताकि मैं उस लड़की से अपने बेटे की शादी कर सकूं? Allah Wale बुजुर्ग उस Raies Admi की बातें सुनकर पहले तो काफी देर खामोश रहे। उसके बाद वह Allah Wale कहने लगे, आपको तो अपने बेटे की कोई खबर नहीं, तो आपको कैसे बता सकता हूं कि आप अपने बेटे की शादी किस लड़की से करें। वह Raies Admi कहने लगा कि आप फिक्र ना करें, मेरा बेटा अब जल्द ही सबके सामने आ जाएगा। फिर Allah Wale बुजुर्ग कुछ सोचने के बाद उस आदमी को कहने लगे कि आप अपने बेटे की शादी किसी ऐसी लड़की से करें जो कि Hafiz e Quran हो, नेक हो, पांच वक्त की नमाजी परहेजगार हो। जब वह Raies Admi चला गया तो उस दरख्त के पीछे एक काला सांप रेंगता हुआ आया। वह Raies Admi और उन Allah Wale की बातें बहुत ही गौर से सुन रहा था। उस Raies Admi के बहुत सारे ताल्लुकात थे, बड़े-बड़े आदमियों के साथ उसका रहन-सहन था, मगर वह किसी गरीब Hafiz e Quran Larki की तलाश में था। आखिरकार Raies Admi ने एक Hafiz e Quran Larki को तलाश कर लिया जो एक बेवा औरत की बेटी थी। उसके साथ अपने बेटे का रिश्ता तय कर लिया और शादी की तारीख उस वी शेख वक्त तक मुकर्रर की गई जब तक रईस बेटे के बारात इस Hafiz e Quran Larki के दरवाजे पर पहुंच जाए। क्योंकि अली को देखने की इजाजत किसी को भी नहीं थी, इसलिए उसकी माँ और नानी दोनों ही उसको दूल्हा बना रही थी। Raies Admi के महल में बारात जाने की तैयारियां हो रही थी। नजूमी की बुढ़िया बहन अपने भाई से कहने लगी कि बारात जाने का वक्त हो गया है, अब हम लोग दूल्हा कहाँ से पैदा करें। नजूमी कहने लगा कि मेरी प्यारी बहन, तुमने कई साल इस महल में रहकर ऐशो इशरत की जिंदगी बसर की है, मजे भी किए हैं, अब तुम इस मुसीबत को भी झेल लो, मैं तो कहीं खामोशी से फरार हो जाऊंगा। यह सुनकर तो बुढ़िया के पांव तले जमीन निकल गई। उसके बदन थड़क कांपने लगे थे। वह कहने लगी कि हाय हाय Raies Admi तो हमारी बोटियां करके चीलो और कऊ को खिला देगा। अरे जालिम, तू हमें जहन्नुम में धकेल रहा है, क्या तुम्हें शर्म नहीं आती? नजूमी कहने लगा कि देखो बहन, यह भाई ने तुम्हें इतनी देर तक जन्नत में भी तो रखा हुआ था, अब इसका सिला मुझे यह दे रही हो। उस पर बहन कहने लगी कि याद रख बरकत, अगर तुमने हमें इस हाल में छोड़ा तो तेरी बख्शीश कभी नहीं होगी। तू हमें अभी जंगल में शेरों के पास छोड़कर जा रहा है। Raies Admi की बीवी शहनाज भी उनकी बातें सुनकर दोनों माँ बेटी एक दूसरे के साथ लिपट कर रोने लगी। नजूमी बरकत इन दोनों को देखकर कभी हंसता तो कभी गुनगुनाता। जब दोनों माँ बेटी रोते रोते हिचकियां बंद गईं तो नजूमी कहने लगा कि रोने से कुछ हासिल नहीं होगा, चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें बताता हूं कि आगे क्या करना है। उसकी बात सुनकर उन दोनों माँ बेटी की जान में जान आई। वह उनको लेकर दूसरे कमरे में चला गया और जाकर कहने लगा कि यह देखो, मैं चौदह साल के बराबर वाला एक बुत बनवाकर लाया हूं। इस भूत को पालकी में रख देना। रात के वक्त जब बारात रुके तो तुम दोनों पालकी से दूर हट जाना और सुबह के वक्त यह मशहूर कर देना कि अली को किसी ने रात को छुपकर देख लिया था, इसीलिए यह बुत बन गया है। इस तरह हम सब बच जाएंगे। बुढ़िया सारी बात समझ चुकी थी। फिर उसने खुशी खुशी उस बुत को शादी का जोड़ा पहनाया, बनाव श्रृंगार किया, फूलों का हार डाला, पालकी में एक जगह बिठाकर खुद भी पालकी में बैठ गई और पालकी के पर्दे उठाकर नौकरों को आवाज दी, पालकी उठाकर बाहर ले जाए। बाहर बड़े धूमधाम से आतिशबाजी हो रही थी। इस आतिशबाजी को देखकर दो सांप बाहर आए और उनके पीछे चल रहे थे। पीछे बड़े बड़े हाथियों के ऊपर फौज और सिपाही बैठे हुए थे। यह बारात बड़े ही जोश खरोश के साथ चल रही थी। बारात चलते चलते रात को उस जगह पर पहुंच गई जहां पर उन्होंने पहले इंतजाम कर रखा था। यहां सबने बैठकर खाना खाया और खूब मजे लिए। इसी तरह जब काफी रात हो गई तो सब लोग सोने के लिए चले गए। दूल्हे की पालकी शीशम के दरख्त के नीचे रखवा। उस बुढ़िया ने सबको यह कहकर दूर कर दिया कि अली को ताज़ा हवा की जरूरत है, लिहाजा इस पालकी के नजदीक कोई भी ना आए। अगर किसी की नजर इस अली पर पड़ गई तो फिर सब उसके जिम्मेदार खुद होंगे। जब सब लोग अपनी अपनी जगह पर जाकर सो गए तो बुढ़िया भी खामोशी से एक हुजरे में जाकर सो गई। उस जमाने में यह कहते थे कि सांप जब सौ साल का हो जाता है तो अपनी सूरतें बदल लेता है और बातें भी करता है। जब दो सांप पुराने महल से उस बारात के पीछे आए, उस वक्त शीशम के दरख्त के ऊपर बैठे हुए थे और आपस में बातें कर रहे थे। नाग ने नागिन से कहा, क्या तुमने देखी यह बारात? उसने कहा कि हाँ, मैंने देखी। नाग कहने लगा कि यह बारात नकली है। इस पालकी में जो दूल्हे की जगह एक बुत रखा हुआ है और यह बुढ़िया सुबह होते ही रोना पीटना शुरू कर देगी। उस दूल्हे को किसी ने देख लिया है और यह एक बुत बन गया है। इस तमाम मकरूह फरेब के पीछे एक नजूमी का हाथ है। फिर यह सारे खेल से इनको निजात मिल जाएगी और वह Raies Admi इस हकीकत को समझेगा और फिर उस Raies Admi को बहुत सदमा होगा, उस Raies Admi की जान चली जाएगी। नागिन के कहने लगी, क्या उस Raies Admi ने अपने बेटे को नहीं देखा? नाग कहने लगा, यही तो इन सब की मक्कारी है। Raies Admi को इस बात का इल्म ही नहीं कि इसके हाथों कोई बेटा पैदा ही नहीं हुआ, कोई औलाद इसकी है ही नहीं। फिर उस नागिन को भी उस Raies Admi पर बहुत तरस आया। वह नाग नागिन भी कई सालों तक इसी के पुराने महल में रहते थे। नागिन कहने लगी कि इन मकारियों नहीं किया जा सकता, वह Raies Admi की जान मुफ्त में चली जाएगी। नाग थोड़ी देर सोचने के बाद बोला, इस आदमी की जान बच सकती है अगर मैं चौदह साल का लड़का बनकर इस पालकी में बैठ जाऊं। नागिन कहने लगी कि बुढ़िया जब तुम्हें देखेगी तो अली कैसे मानेगी कि नाग कहने लगा, बुढ़िया तो पहले ही बहुत सारी मक्कारी फैला रही है, जब वह एक जिंदा लड़के को देखेगी तो हैरान हो जाएगी। अगर वह कहेगी कि तुम कौन हो तो मैं कह दूंगा, अगर तुम सच्ची हो तो असल वाले अली को पैदा करो, बताओ कि कहाँ है ये। नागिन कहने लगी, वह तो सब ठीक है, मगर तुम उसके बाद क्या करोगे? नाग कहने लगा कि मैं दूल्हा बनकर उस आदमी की बहू को बाहर ले जाऊंगा, फिर किसी भी तरीके से एक हफ्ते के बाद तुम्हारे पास आ जाऊंगा। नागिन को इस आदमी से हमदर्दी तो हो गई, मगर वह कहने लगी कि मैं तुम्हें सिर्फ एक शर्त पर जाने दूंगी, तुमको एक हफ्ते तक मेरे पास वापस आना होगा। नाग ने कहा कि हाँ, मैं जरूर आऊंगा। फिर उस नाग ने अपना चेहरा बदला और वह एक चौदह साल का खूबसूरत लड़का बनकर पालकी में बैठ गया और उस बुत को झाड़ियों में फेंक दिया गया। बुढ़िया सुबह होते ही अपने हुजरे से निकलकर अपनी मक्कारी खेलने वाली थी। उसने पालकी का पर्दा उठाया तो सामने बुत की जगह एक जिंदा खूबसूरत लड़का नजर आया। उसको देखकर एकदम हैरान रह गई और कहने लगी कि तुम कौन हो? नाग मुस्कुराकर कहने लगा, क्या तुम नहीं जानती मैं इस बारात का दूल्हा हूँ? तुम्हें इससे क्या गर्ज कि तुम बगैर दूल्हा के बारात लेकर जा रही थी। अब तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो कि तुमको एक जिंदा सही सलामत दूल्हा मिल गया। फिर कुछ सोचने के बाद बुढ़िया कहने लगी कि चलो मेरी बात बनी रहेगी, इसी को दूल्हा बना रहने देती हूँ। फिर बारात उस गरीब Hafiz e Quran Larki के दरवाजे पर पहुंची। पहला दिन बारात को मेहमान बनाया गया, दूसरे दिन फिर निकाह पढ़ाया गया। उस बेवा औरत ने अपनी हैसियत के मुताबिक अपनी बेटी को कुछ कपड़े और तोहफे दिए और इसी शानो शौकत के साथ बारात वापस चली गई। यह चौदह साल उस Raies Admi ने कैसे गुजारे थे, यह सिर्फ वही जानता था। इस चौदह साल के इंतजार में आज का दिन उसके लिए बहुत ही बेकरारी का दिन था। वह बहुत बेसब्री से बारात का इंतजार कर रहा था। खुदा खुदा करके बारात महल के दरवाजे पर पहुंची। उसने पालकी का पर्दा उठाया और अपने बेटे को गले से लगा लिया। उसका माथा चूमा, उसका मुंह चूमा, फिर उसका सेहरा अपने हाथों में लेकर काफी देर तक उसे देखता रहा। उसका दिल खुशी से उछल रहा था। उसका दिल चाह रहा था कि वह अपने बेटे को एक पल के लिए भी अपने से दूर ना करें। उस Raies Admi ने अपने बेटे और बहू के आने की खुशी में बहुत सारा जश्न मनाया और उनके लिए हर नेमत पेश की गई। उसने अपने महल को इस कदर सजाया कि देखने वाला देखता रह जाता। उस Raies Admi ने अपनी बहू और बेटे के लिए बहुत सारे नौकर और कनीज मुकर्रर कर दी गई थी। जब नाग ने इंसानों की दुनिया में यह इतना ऐशो आराम देखा तो अपनी पहली जिंदगी को भूल बैठा था। जब उसको अपनी नागिन का ख्याल आता तो फिर यह सोचकर झटक देता कि वह किसी ना किसी तरीके से अपने दिन गुजार ही लेगी। दूसरी तरफ नागिन अपने नाग का इंतजार करते करते थक गई और उसने इरादा किया कि वह अपने नाग की तलाश में जाएगी और उसे वादा याद दिलाएगी, अपने साथ वापस लेकर आएगी। फिर उसने अपने कुनबे के तमाम नाग और नागिन को जमा किया और उन्हें नाग का हाल सुनाकर बोली, मैं अपने नाग की तलाश में जा रही हूँ, तुम सब मुझे इजाजत दो इंसानों की दुनिया में जाने के लिए। वह नागिन अपने कुनबे से रुखसत लेकर उसकी तलाश में निकल पड़ी। नागिन नाग को तलाश करते करते काफी दिन तक जंगल में भटकती रही, हर जगह तलाश करती रही। आखिरकार एक दिन नागिन महल में पहुंच ही गई। नागिन दिन भर महल के बाग में छुपी रही और रात होते ही दरवाजे पर गई, लेकिन महल में जाने के तमाम रास्ते बंद नजर आ रहे थे। वह बहुत परेशान हुई, लेकिन कोई सूरत ऐसी नजर न आई कि वह अंदर चली जाती। आखिर मजबूर होकर एक बाग में छुप गई। सुबह के वक्त एक आदमी ने महल का दरवाजा खोला। वह बेचैनी से अंदर दाखिल हुई तो एक आदमी ने उसे देख लिया और सांप सांप का शोर मचाता हुआ उसके पीछे दौड़ने लगा। उधर शोर सुनकर बहुत सारे खादिम आ गए। उसने मिलकर सबने नागिन को घेर लिया। नागिन को बहुत गुस्सा आया और उसने दो खादिम को डस लिया, लेकिन तन्हा इतने खादिम का मुकाबला कैसे करती। बेचारी का मुंह कुचला गया। जैसे ही अली कमरे से बाहर निकला तो उसने कहा, क्या तमाशा है तुम सबने क्या सुबह सुबह शोर डाला हुआ है। दो खादिम ने हाथ बांधकर अदब की कि छोटे सरकार, एक सांप बाग से निकलकर महल में दाखिल हो गया था। उसने दो खादिम को डस लिया, लेकिन बाकी खादिम ने मिलकर उस सांप का मुंह कुचल दिया है। छोटे सरकार, अली ने दौड़कर मरे हुए सांप को देखा तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। अली को नागिन की मौत और अपनी वादा खिलाफी के ख्याल से उसके दिल को बहुत सदमा हुआ। वह देर तक आंसुओं से रोता रहा। उसकी बीवी और बाप ने उसकी उदासी की और रोने की वजह पूछी, लेकिन उसने उन्हें कुछ नहीं बताया। वह अपने इसी गम को लेकर उन Allah Wale बुजुर्ग के पास रेंगता हुआ गया। Allah Wale बुजुर्ग के पास जाकर उसने इंसानी शक्ल इख्तियार की और उनसे कहने लगा, मेरी बीवी नागिन मर चुकी है। जैसा कि आप जानते हैं, अगर नाग और नागिन में से एक को मार दिया जाए तो दूसरा उसका बदला जरूर लेता है। अगर मैं इन दोनों से बदला लूंगा तो मेरी बीवी और उस Raies Admi को मेरा इल्म हो जाएगा। मैं एक सांप हूं, उसका बेटा नहीं। वह Allah Wale बुजुर्ग कहने लगे कि यह मैं जानता हूं कि तुम इंसानी मखलूक नहीं हो और उस Raies Admi की कोई औलाद नहीं। तुम ज्यादा देर तक उस Hafize e Quran Larki से झूठ नहीं बोल सकते, इसलिए तुम्हें एक दिन उसको सच बताना होगा। और जो मर चुका है उसका गम ना करो। जो इस दुनिया से चला जाता है वह किसी का भी सगा नहीं होता, चाहे उसकी अपनी औलाद ही क्यों ना हो। अगर तुम उसे अपनी सांप वाली जिंदगी में चले गए तो तुम्हारी नई नवेली दुल्हन तड़प तड़प कर मर जाएगी, और जिस दिन तुम्हारी सच्चाई सबके सामने आ जाएगी तो तुम सांपों की, की दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कह दोगे। तुम्हारी Hafize e Quran बीवी तुम्हारी लंबी जिंदगी के लिए बहुत दुआएं करती है। तुम अपनी इस जिंदगी रे इस जिंदगी में ध्यान दो। वह नाग Allah Wale की बातें सुनकर अपने महल में आ गया और उधर आकर फिर उसको ख्याल आया, अगर मेरे कुनबे वालों को मेरी नागिन बीवी की मौत की खबर मिली तो वह मेरी इस बीवी के दुश्मन बन जाएंगे और उसको मेरी नागिन का कातिल समझकर जरूर एक ना एक दिन डस लेंगे। इस ख्याल से वह बहुत बेचैन हो गया और खूब गौर करने के बाद अपनी बीवी के पास जाकर बोला, मैं तुम्हें चंद नसीहत करता हूँ, इनका हमेशा ख्याल रखना। बीवी ने कहा कि आप मुझे बताएं, मैं इस पर हमेशा अमल करूंगी। नाग कहने लगा कि कांच की चूड़ियां पहनना, मटर की फलियां खाना, ग्वालन से दूध लेकर पीना और फूलों के गजरे पहनना हमारी रीत नहीं है, इसीलिए इनसे बचना। बीवी ने वादा किया कि आप मुझ पर भरोसा रखें, मैं इन बातों को हमेशा याद रखूंगी और इनसे बचकर रहूंगी। चंद दिन बाद एक चूड़ियां बेचने वाली औरत आई, अपनी चूड़ियों की खूब तारीफ करने लगी। बेगम ने चूड़ियां देखकर कहा, चूड़ियां तो बहुत अच्छी है, लेकिन क्या करूं, कांच की चूड़ियां पहनना हमारी रीत नहीं। इस बात को सुनकर वह चूड़ियां बेचने वाली हैरान रह गई और बोली, अगर कांच की चूड़ियां पहनना आपकी रीत नहीं तो जरा अपने शौहर से पूछना कि उसकी जात क्या है। रात को बीवी ने अपने शौहर से पूछा कि जरा मुझे बताएं तो आपकी जात क्या है। वह कहने लगा कि मेरी जात मालूम ना कर, तू हमेशा पछताएगी। उसकी बेगम खामोश हो गई। कुछ दिन बाद मालन फूलों के गजरे लेकर मटर की फलियां बेचती हुई आई और बेगम से इन चीजों की बहुत तारीफ करने लगी। उसने यह कहकर रीने से इनकार कर दिया, फूलों के गजरे पहनना और मटर की फलियां खाना हमारे खानदान की रीत नहीं। यह सुनकर मालिन हैरान रह गई और बोली, बेगम अपने फूलों के गजरे पहनना, मटर की फलियां खाना आपकी रीत नहीं तो अपने शौहर से पूछना कि उसकी जात क्या है। रात को फिर नाग से उसकी जात पूछी तो उसने कहा, बेगम मेरी जात मालूम ना करो वरना तुम बहुत पछताओगे। एक हफ्ते के बाद एक ग्वालिन आई और अपने दूध की तारीफ करने लगी, लेकिन बेगम ने उसे भी यही कहकर दूर कर दिया कि दूध पीना हमारी रीत नहीं। हैरत से बेगम की सूरत ताक लगी और बोली, बेगम साहिबा ये तो बताइए कि आपके शौहर की जात क्या है। अब तो उसके Hafiz e Quran Larki को हैरान गोई थोंग बो को संगीत। रात हुई तो उस Hafiz e Quran larki ने अपने शौहर से कहा कि आप मुझे अपनी जात क्यों नहीं बताते, आज मैं पूछकर ही रहूंगी। वह कहने लगा, मुझसे मेरी जात ना पूछो वरना तुम बहुत पछताओगे और नुकसान उठाओगे। उस Hafiz e Quran larki ने कहा कि मुझे कितना भी नुकसान क्यों ना उठाना पड़े, लेकिन मैं आपकी जात पूछकर रहूंगी। नाग बहुत परेशान हुआ और कहने लगा, अगर तुम्हारी यही जिद है तो सुबह मेरे साथ पुराने महल में चलना, जो आबादी से बहुत दूर है, वहां पर मैं तुम्हें बता दूंगा कि मेरी जात क्या है। Hafiz e Quran larki ने किसी तरह से रात गुजारी। फिर सुबह होते ही वह लोग पुराने महल में पहुंच गया। पुराने महल में पहुंचकर शौहर ने कहा कि बेगम, मैं तुमसे एक बार फिर कहता हूं कि मुझसे मेरी जात ना पूछो, तुम बहुत ज्यादा पछताओगी। मगर उसकी बीवी कहने लगी कि नहीं, आज तो मैं पूछ कर ही रहूंगी। उसका शौहर अपनी बीवी को एक बहुत पुराने दरख्त के पास लेकर गया जो कि बहुत घना था। उस दरख्त की जड़ों के पास छोटे बड़े सुराख बने हुए थे। उसके शौहर ने कपड़े उतार कर उन सुराख के पास खड़े होकर कहा कि एक बार फिर से कहता हूं कि मेरी जात ना पूछो वरना तुम पछताओगे। उसका शौहर उस सुराख के पास खड़ा था। एक बार फिर से कहता हूं कि मेरी जात ना पूछो। बेगम कहने लगी कि यह अजीब मजाक है, बार बार मुझे यही कहे जा रहे हो कि जात मत पूछो, फिर भी मैं पूछ कर रहूंगी, आखिर तुम्हारी जात क्या है? वह नाग Hafize e Quran Larki का शौहर मजबूर हो गया। वह अचानक इंसान से सांप बन गया और रेंगने लगा। उसकी बीवी का दिल इतनी तेजी से धड़कने लगा और यह भूल गई थी कि मेरा शौहर एक स्याह नाग। उसके दिल में यह बात पैदा हुई कि कुछ भी हो, यह मेरा शौहर है और मुझे इसका साथ नहीं छोड़ना चाहिए। उसने भागकर अपने रेंगते हुए शौहर को पकड़ना चाहा जो कि सांप बन चुका था। वह जल्दी से एक सुराख के अंदर अपना मुंह डाला और वहीं उसके अंदर गुम हो गया। जब उसको कहीं भी नाग दिखाई ना दिया, उसकी बेगम के पांव जमीन पर टिक नहीं रहे थे। अब वह इधर उधर भटक रही थी और दिल ही दिल में अपनी जिद की वजह से पछता रही थी। वह रोती आंसू बहाती जा रही थी, अपने शौहर यानी कि नाग की तलाश में चली जा रही थी कि एक घर दिखाई दिया। वह उस घर में दाखिल हो गई। यह घर ज्यादा बड़ा नहीं था। वह जल्दी से तय करने के बाद दूसरी तरफ पहुंच गई। यहाँ हल्की हल्की नीली नीली रोशनी थी। वह Hafize e Quran larki चलती चलती थक गई थी। थोड़ी देर के लिए उसने सांस लिया और फिर नाग की तलाश में रवाना हो गई। उसका शौहर उससे बिछड़ने के बाद कहाँ गया? अब वह किस जगह मिलेगा? अगर ना मिला तो वह क्या करेगी? ऐसी ही बातें उसके दिल में पैदा हो रही थीं। वह गिरती पड़ती जिधर मुंह उठाती चली जा रही थी। रह रहकर उसे ख्याल आता कि उसने शौहर की जात क्यों पूछी। वह जब कह रहा था कि मेरी जात ना पूछो पछताओगी, तो मैंने अपने शौहर की बात क्यों ना मानी। आखिरकार वह एक कुएं पर पहुंची। उसके ढेर पर बैठी हुई कुछ लड़कियां बार बार पानी भरने आ रही थीं। उनमें से हर लड़की खूबसूरत थी, मगर उनकी आंखें बहुत अजीब थीं। हर लड़की की आवाज मीठी और सुरीली थी, लेकिन किसी की बाहों में चूड़ियां ना थीं। नाक कान में कोई जेवर नहीं था। आपस में बातें करती और Hafize e Quran larki को एक नजर देखकर चली जाती, फिर थोड़ी देर के बाद आकर पानी भरने लगती। आखिर उस Hafize e Quran Larki ने पूछा कि तुम इतना पानी कहाँ लेकर जा रही हो? वह लड़की ने जवाब दिया कि हमारे मामू इंसान बनकर इंसानों में रहने चले गए थे, दिनों के बाद वापस आए हैं तो उनके जिस्म से इंसानों की बू आ रही है, इसलिए हम सब मिलकर उन्हें खूब मल मलक नहला रहे हैं। इस बात को सुनकर Hafize e Quran Larki को यकीन हो गया कि लड़की का मामू ही उसका शौहर है। उसने लड़कियों की निगाह से बचकर अपनी उंगली से एक अंगूठी उतारी और चुपके से लड़की के पानी में डाल दी। उसका शौहर एक पत्थर पर लेटा हुआ था। लड़कियां उसके बदन पर खुशबू से साबुन मल रही थीं और अतर छिड़क रही थीं। कुछ लड़के हथेलियों से बदन को मल रहे थे और पानी ले जाने वाली लड़कियां बारी-बारी उस पर पानी डाल रही थीं। जब नाग की भांजी ने अपने मटके का पानी उस पर डाला तो उसे Hafize e Quran Larki की अंगूठी पत्थर के सामने गिर पड़ी। वह उस अंगूठी को देखते ही पहचान गया कि यह अंगूठी उसकी बीवी की है। उसने अपनी भांजी से पूछा कि यह तुम्हारे मटके में अंगूठी कहाँ से आ गई? उसने हैरानी से अंगूठी को देखते हुए कहा कि मुझे तो कोई खबर नहीं, मेरे मटके में यह अंगूठी कहाँ से आई? नाग बोला, कुएं पर कोई औरत तो नहीं थी? सब लड़कियों ने एक जबान होकर कहा कि हाँ, एक औरत बैठी हुई थी। वह बहुत ही थकी हुई लग रही थी, चेहरा पीला पड़ा हुआ था, आंखों में आंसू टपक रहे थे। यह सुनकर नाग का दिल भर गया। वह सोचने लगा कि मेरी बेगम मेरी तलाश में यहाँ तक आ पहुंची, उसके दिल पर क्या गुजर रही होगी। फिर उसके दिल ने कहा कि बेगम तो तेरी जात मालूम हो गई है, लेकिन फिर भी वह तेरी तलाश में है। शायद Hafize e Quran है, इसलिए वफादार लड़की है, और एक तू है कि उसे छोड़कर यहां चला आया है। ओ बेमुरव्वत, उठ और उसके टूटे हुए दिल को तसल्ली दे। वह पत्थर से उठा और नहाए तेजी से दौड़ता हुआ कुएं पर पहुंचा। उसने देखा कि सामने कुएं के पास उसकी बेगम बैठी हुई थी, जैसे किसी ख्याल में डूबी हुई थी। उसका मुरझाया हुआ चेहरा देखकर नाग का दिल उसके काबू में ना रहा। उसने फौरन ही अपनी काया पलटी और इंसान बनकर उसके सामने खड़ा हो गया। बेगम की नजर उस पर पड़ी तो उसकी बड़ी-बड़ी स्याह आंखों में मोटे-मोटे आंसू भर आए। वह टिका-टिकी बांधकर उसकी सूरत देखने लगी। नाग उसकी यह हालत देखकर बोला कि बेगम, मेरा ख्याल था कि तुम बहुत जिद्दी हो, इसलिए मैं तुमको छोड़कर यहां चला आया था, लेकिन अब तुम्हारा दिल भी देख लिया और समझ गया कि तुम्हारे दिल में मेरे लिए बहुत ज्यादा मोहब्बत है और तुम मुझे बेहद चाहती हो।
बेगम प्यासी नजरों से उसे तकती रही, होठों को मामूली सी हरकत दी, लेकिन जबान से कोई बात न निकली। आखिर शौहर ने आगे बढ़कर उसके शाने पकड़े और कहा कि उठो बेगम, मेरे साथ मेरे कुनबे वालों के पास चलो और तुम्हारा हाल सुनाऊंगा। मुमकिन है कि उन्हें तरस आ जाएगा और मुझे तुम्हारे साथ जाने की इजाजत दे देंगे। उस Hafiz e Quran Larki के खुश्क होठों पर मुस्कुराहट की एक लहर दौड़ गई। उसकी बेगम ने एक बार फिर अपनी जान के बारे में नहीं सोचा, मेरे शौहर के कुनबे वाले कहीं मुझे दस ना ले, क्योंकि वह जानती थी कि उसका शौहर उसके साथ है और वह शौहर का हाथ पकड़कर उसके साथ रवाना हुई। रास्ते में शौहर ने अपनी सारी कहानी बयान की और उसे बताया कि एक बरकत नजूमी है, किस तरह उसने उस Raies Admi को बेवकूफ बनाया और नकली बारात जंगल में डेरा डाला तो वह सांप से अली बनकर पालकी में बैठ गया था और जब मेरी नागिन महल में गई तो खादिम ने उसे हलाक कर डाला, उसे जान से मार डाला। उस वक्त मेरे रोने का सबब यही था। और उसके शौहर ने कहा कि महल में जो ग्वालन और मालिन आई थी उसके कुनबे की नागिन थी, तुमको उनसे बचाने की गरज से, से इन चीजों को खरीदने से मना किया गया था। और यह तमाम बातें सुनकर उसकी जुबान से वह हैरान हो गई, लेकिन वह खामोश रही। वह नाग अपनी बीवी को लेकर अपने कुनबे में पहुंचा और सबको मुखातिब करते हुए कहा, इस औरत से जब मैंने शादी की थी तो इसे यह मालूम नहीं था कि मैं एक सांप हूं, और बाद में जब इसको पता चला कि मैं इंसान नहीं बल्कि सांप हूं, तब भी यह मुझे पहले की तरह चाहती है और मेरी तलाश में यहां तक चली आई है। अगर आप सब मुझे इसके साथ रहने की इजाजत दे दें तो मैं इसके साथ चला जाऊं। उसके शौहर ने यह भी कहा कि मेरी नागिन तो मर चुकी है, इसलिए तन्हा रहना मेरे लिए वैसे भी मुश्किल है। मैं इंसानों में गया हूं तो मुझे मालूम हुआ यह तो इंसान भी वफादार होते हैं। जैसे कि हमारे कुनबे में आप सब लोग जानते हैं, पुराने महल के बाहर दरख्त के पास एक Allah Wale बुजुर्ग रहते हैं जो हर वक्त अल्लाह की इबादत में लगे लगे रहते हैं। वह भी इंसान है। उन्होंने हमें कई बार देखा मगर हमें कोई तकलीफ नहीं दी और उन्होंने मुझे बताया था कि अगर तुम्हारी शादी Hafiz e Quran Larki से हो जाए तो तुम हमेशा के लिए इंसानों की दुनिया में रह सकते हो। और मेरी बेगम अल्हम्दुलिल्लाह Hafiz e Quran है, अगर मैं इसके साथ इंसानों की दुनिया में चला जाऊं तो इसकी भी जिंदगी हंसी खुशी के साथ बसर होगी और मुझे भी तन्हाई का ये नहीं होगा। सांप के कुनबे वालों ने कहा कि हमें तुम्हारी वफादारी देखकर बहुत खुशी हुई, इसलिए हम खुशी से अपने सांप भाई को तुम इंसानों के हवाले करते हैं। जाओ, जाकर अपनी बेगम को ले जाओ और अपनी जिंदगी हंसी खुशी बसर करो। जब वह दोनों मियाँ बीवी पुराने महल में दाखिल हुए तो उन Allah Wale बुजुर्ग के पास गए। उनको जाकर सारा वाकया बताया। फिर Allah Wale ने उन दोनों मियाँ बीवी को बोला कि जाकर सारी सच्चाई उस Raies Admi को बताओ। फिर जब दोनों मियाँ बीवी अपने महल पहुंचे तो सब खुश हो गए और वह Raies Admi अली और बेगम की जुदाई से बेहद गमगीन था। उनके ख्याल से वह अक्सर बेहोश भी हो जाया करता था, लेकिन उस वक्त उसके जिस्म में नया खून दौड़ने लगा। उसने बिस्तर से उठकर उन दोनों को गले से लगा लिया। जब जरा उस आदमी ने अपने बेटे से पूछा कि इतने दिनों से कहाँ गायब थे, उस नाग ने बैठकर सारा हाल सुनाया और हर बात सच सच कहकर सुनाई। वह Raies Admi हैरान रह गया और सोचने लगा, नजूमी, उसकी बहन और भांजी कितना अरसा से उसे बेवकूफ बना रहे थे और दिन रात उसको ठग रहे थे। Raies Admi का जिस्म गुस्से से कांपने लगा और उस वक्त उस नजूमी और उसकी बहन को बुलवाकर हुक्म दिया गया कि इन दोनों को सूली पर चढ़ा दिया जाए। और यह मक्कार और चालबाज जब मुल्क के इतने बड़े आदमी को फरेब दे सकते हैं तो हर किसी को लूटने में यह कसर नहीं छोड़ेंगे। वह दोनों गिड़गिड़ाकर उस आदमी से माफी मांगने लगे, मगर उस आदमी ने उन दोनों की एक ना सुनी, बल्कि अपने नौकरों से कहा कि इन दोनों को फौरन मेरी नजरों से ओझल कर दो। उस वक्त नौकर उन दोनों को खींचकर वहां से ले गए और दूसरे दिन उन दोनों मक्कारों को सूली पर चढ़ा दिया गया। फिर उस Raies Admi ने अपनी बेगम शहनाज को उम्र कैद की सजा सुना दी थी, क्योंकि उसने बीवी होते हुए भी उसको सच नहीं बताया था, बल्कि अपनी माँ और मामू का हर कदम में उनका साथ दिया। और सबको सजा देने के बाद वह Raies Admi बहुत परेशान और गमगीन रहने लगा। नाग, जो कि अली था, समझा कि शायद इसकी वजह से उनकी यह हालत बनी है, इसलिए वह Raies Admi की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, आपको मेरी हकीकत मालूम हो चुकी है, लिहाजा अगर आप इजाजत दें तो मैं अपनी बीवी के साथ कहीं और चला जाऊंगा। Raies Admi पहले तो उसकी शक्ल देखता रहा, फिर कहने लगा कि तुम इंसान हो या नाग, मुझे इससे कोई वास्ता नहीं। मैंने हमेशा तुम्हें अपना बेटा समझा है और अब भी तुम इसी निगाह से देख रहा हूँ। तुमने भी मेरे साथ कभी ऐसी कोई बात नहीं की जिससे मैं यह समझदार कि तुम मेरे बेटे नहीं हो, इसलिए मुझसे तुम्हारी जुदाई अब बर्दाश्त नहीं होगी। वह नाग अली सर झुकाए बैठा हुआ था। Raies Admi की बातों का बहुत गहरा असर लिया था उस नाग ने और अपने दिल में कहने लगा कि मैं इस आदमी की दिलो जान से इज्जत करता हूँ। फिर वह नाग उस Raies Admi से कहने लगा कि अब्बा जान, आपकी कोई औलाद नहीं तो इसमें आपका कोई कसूर नहीं, शायद अल्लाह ने इसीलिए मुझे आपका बेटा बनाया है इस महल के अलावा बाकी सब लोग तो यही जानते हैं कि मैं आपका बेटा हूं। तो वह Raies Admi कहने लगा, तुम हमेशा मेरा बेटा बनकर रहना और मेरे मरने के बाद मेरी मलकिया तुम संभालोगे। वह नाक उठकर उसने उस आदमी के हाथ पकड़कर चूमने लगा और फिर हंसी खुशी उनके साथ जिंदगी बसर करने लगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक ने मोहब्बत में इतनी ताकत रखी है, अगर आप यह मोहब्बत किसी सांप से भी करें तो वह भी आपका वफादार बन जाएगा। इसीलिए आपसे इल्तजा है कि मोहब्बत करें और मोहब्बत को फैलाएं, ताकि इस दुनिया से हमेशा के लिए नफरत खत्म हो जाए।